दोस्तों आप यपी मौसम विभाग ने MP यानि की मध्यपरदेश को लेकर एक रेड अलेट अलेट जारी किया गया जी हाँ दोस्तों आज जो है मध्यपरदेश के कई जिलों में भारी मौसम में बदलाव देगने मिलेगा अगले 24-48 गंटों के दुरह ने भारी बारिश की उ मैं अब्सक्राइब कर देजिए साथ में गंटे के आइकन को दवा कर ऑल पर कलिक कर दिजए फ्र दोस्तों वे नीचे कमेंट करके बताइए कि आप कौन से जीले गाह में शेयर में रहते हैं यानि आप कहां पर रहते हैं कमेंट करके जरूर बतना तो दोस्तों अभी भी म मुस्ति जानकरी के मुताबिक बंगाल के खाड़ी में बने चकरवाद से हैधराबाद और साथ में दोस्तों कन्ना टक और साथ में महाराष्ट और गुजराथ के कई हिस्तों में काफी जदा असर देखने को मिले हैं तो आपको बता दूब इसका असर मध्या प्रदेश के भी देखने को मिल रहा है मध्य प्रदेश में मांसुन एक बार फीर दस्तक दे दिया और मंडला जिले में आज काफी ज़्यादा बारिश होने के अनुमाद जाता है रहा है बींडोरे में भारी मौसम में बदलाव देखने हो मिलेगा और होसंगाबाद संबागे भी कई जिलों म और भारी बारिश के अनुमाद जता है बोपाल में दोस्तों जानकरी के मुतावित बंगाल की खाड़ी में बने दो दबाव के शेत्र विक्सित हुए पहला अंद्रपरदिश होते हुए मारश्य के बढ़ रहे है और मुंबई के पास पहुंचते पर आती कम दबाव में ब दोस्तों अशोक नगर शिवपूरी में भारी से भारी बारिश के अनुमाद जता है दोस्तों आपके आपर अभी मौसम कैसा है सच सच कमेंट करके जरूब बहुतरा बहुपाल मध्यपरदेश में काफी जगों पर जो है मौसम में बदला देश मिल अगले 24-48 गंटों के दोन चिंदवाड़ा शिवनी और मंडला आधी जिलो में भारी बारिश की समभाव नहीं और एक दोस्तानों पर रात में पारा काफी जादे नीचे जाने लग गया याने की दोस्तों आपके यहां पर कितनी ठंड पढ़रे कमेंट करके हमें जरू और होसंगपाद, जबलपूर संभाग में रुक रुक कर बारिश होने की संभाव नहीं और मौसम विभा की माने तो उत्तर पाश्ची मी मद्ये परदेश और इन जिलों में काफी मौसम बदलेगा. और विशेश कर बोपाल, इन्दोर, जबलपूर, होसंगपाद, संभाग दीने मिलेगा बात करें दोस्तों खंडवा मध्यपरदेश की तो चार दिनों तक खंडवा में भारी से भारी बारिश की उम्मीद जताई जारी है आपके हां पर दोस्तों मौसम अभी कैसा है कमेंट करके जरू बतरा मैं आपको बता है दोस्तों अगले 24-48 गंटों के दुरा में कई राजियो में मौसम बदलेगा जिसमें मध्यपरदेश में काफी जगों पर मौसम बदलता नजर आ रहा है और वहाई दोस्तों आप स्क्रίν में पर देख सकते हैं काफी जगों पर घंडवा मध्या बारिश के उम्मीद दे चार दिनों तक अब भारी बारिश को और उसके बाद जो तो जो जो है काफी ज़्यादा बारिष में कमी आएगी ओंट आपको ऊठादू देवास की बात करें देवास मध्य पर सक्रीन पर देख सकते हैं से चार दिनों तक देवास मध्यपरदेश में भारी बारिश की उमीद जताई जारी है और दोस्तों आने वाले शनिवार और रिवार को भारी बारिश और बिजली चमकने के साथ साथ जो है कई जगों पर भारी से भारी बारिश की उमीद दे वहीं दोस्तों यहाँ पर राज करीब तहाफना रहेगा और भरी बारिश कि में दो नहीं काफी जगों की बात कर joue है जबने ऑने काफी बात की बात कर दुometर के जुना क्भी बात कर दोस्तों में तीन चार दिनों टो बारी बिजली चमकने और बारी बारी बारीश की उमीद हमें काफी जज़ाद देखने को मisel सकती है और दोस्तों आने वाले शनिवार और रविवार को भारी बारिश और भारी जिटपूट के साथ अलकी बुंदा मुदी भी देखने को मैं सकती है बोपाल मद्यपर्देश की बात करें तो तीन दिनों तक बोपाल मद्यपर्देश में भारी बारिश की उमीद जताई जारी है आप स्क्रिन पर देख सकते हैं काफी जगों पर मौसम में भारी बदलाओ दिखने हो में जकता है कटनी मध्यपरदेश की बात करें कटनी में कोई बारिश की उम्मीद नहीं लेकिन बादल काफी ज़्यादा चाहिए रहेंगे और ठंडा मौसम रहने की काफी ज़्यादा उम्मीद जारी है आपके यहां पर दोस्तों मौसम कैसा है कमेंट करके जरूर बतना और मंदसौर की बात करें दोस्तों मंदसौर में आप स्क्रिन पर देख सकते हैं अगले 5 दिनों तक मंदसौर में भारी मौसम में बदला और चिटपूर बारिश की उम्मीद है यानि कि पूरा ठंडा हो जाएगा मौसम और ठंडी के मौसम आपी शुरू अनले यहां पर भारी बारिश की उम्मीद जताई जारी है और वहीं दोस्तों धद्या मद्यबरश की बात करें तो आप स्क्रिन पर देख सकते हैं भारी गर्मी पड़ रही है लेकिन दोस्तों दो दिन के बाद आने वाले रहीवार को और सौंबार को मौसम में बदला देने हो मिलेगा जिसके थोड़ी गर्मी में कमी आ सकती है ग्वालेर की बात करें दोस्तों चार दिनों तक ग्वालेर में भारी मौसम में बदला और भारी बारिश की उम्मीद तो नहीं है लेकिन भारी से भारी गर्मी पड़ेगी दो दिन बले ही बादल चाहे रहेंगे लेकिन बारिश की जो है कहीं पर भी उमीद नहीं है ग्वालियर में और बताए जार है दोस्तों गालियर में जो है अगले 24 गंटों की तुरण भारी मौसम में बदलाव देखने हो देखने हो यानि कि दोस्तों ग्वालियर में अगले 2-3 दिनों की तुरण भारी मौसम बदलेगा लेकिन शन्यवार और फिर उसके बाद जो है काफी ज़दे गर्व मौसम रेने का लिए यानि कि अगले 24-48 गंटों की दुरण तो बारिश होने ही वाली है और वहीं दोस्तों बात करे बिंड मौसम की तो यहां पर देख सेते कोई बारिश की उमीद नहीं है भारी गर्मी का प्रकॉब रहेगा चातरपूर की बात करें दोस्तों पांस दिनों तक भारी बादल चाहे रहेंगे लेकिन बारिश की उमीद कहीं पर भी नहीं चातरपूर मध्यपरदेश में वहीं मध्यपरदेश के बोपाल हुसंगवाद संभाग में बारी बारिश की आशंका जते हैं साती दोस्तों बाकी जिलों में गरच चमक के साथ पूंदा-बुंदी होने की संभावन मध्यपरदेश के कई जिलों में काफी जगों पर बारिश हुए और अगले 27 गंटों के दोरां भी बारी बारिश की उमीद जते जारी है उज्जेन होसंगवाद इंदो राइसें और खरगों जिलों में भी बारी बारिश देखने को मिलने वाली है मौसम विभाग ने बताय जारा है कि दोस्तो जो है उडिसा उडिसके तर्टिय इलाकों में जो है काफी जगों पर मानसुन वह जो है चकरवा टकरन के बारिश की उमीद जते जारी है और मध्यपरदेश में मौसम का मिज़ा लगातार बदलता जारा है और मौसम विभाग मानसुन के जो है काफी ज्यादा जगों पर हलकी बारिश होने के अनुमान और खर्गों सई दक्षिन मध्यपरदेश और अनिक जिलों में भारी मौसम हवाई चल सकते और भारी बारिश की उमीदे और गर्ट चमक की साथ भारी बारिश चमक सकते है और मध्यम गतिसे अगर आपको वीडियो पसंदाए तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब जरू करना